भारत माता की भारत माता की बेंगालूरिना नन्ना सोधरा सोधरियार गे नमस्कार गळु ताई भुमनेश्वरी ताई अनम्मा देवी बन्शंकरी श्री दोड़ा गनपती और श्री दोड़ा बसमना के चर्णों में मेरा प्रणाम आज पूरे बैंगलूरू में इतनी बड़ी संख्या में आप यहां आये हैं और संदेश भी साफ साफ है फिर एक बार फिर एक बार भाई और भेनों 2014 में और 1219 में आपने रेकॉर्ड सीटे जिता कर जो मजबूत सरकार बनाई उसने देश को मजबूत बनाया है तब दुनिया भारत को फ्रेजाइल फायू में गिनती थी दुनिया सोचती थी बारत खुज तो डुबेगा हमें भी ले डुबेगा भारत के बैंक बड़ी क्राइसिस में थे हजारो करोड के स्कैम्स ने विदेशी इन्वेस्टर्स में डर का माहोल पैदा कर दिया था एक बो समय था एक आज का समय है आज जब देश भारत से दुनिया में कहीं पर जाईए सब देश भारत से दोस्ती मजबूत करना चाहते हैं आज इन्वेस्टर्स भारत में रेकोर्ड पैसा लगा रहे हैं आज भारत रिकोर्ड एक्सपोर्ड भी कर रहा है और मैनुफेक्टरिंग में भी नए रिकोर्ड बना रहा है तब भारत दुनिया की इलेवंथ नंबर की इकोनोमी था आज भारत दुनिया की टॉप फाइव एकोनोमी में से एक है आज भारत फॉलो करने वाला नहीं बलकी फॉस्ट मूवर हो गया है भारत और यह चेंज आपने देखा है सिर्फ पर स्रेप यह टैनियर में आया है और इसका मूल करण क्या है इतना बड़ा परिवरतन आया कैसे यह परिवरतन किस ने किया आपका जवाब गलत है यह परिवरतन आपके एक वोट ने किया है इस तुनाओ में इंडिय अलाइस के लोग एक गिसी पीटी टैप रेकर्ड लेके घूम रहे हैं और मोदी और उसके साथ ही ट्रैक रेकर्ड के साथ बैंगलोर के लोगों से आप सभी से फिर एक बार आशिरवाद मांगने आया भाई और बहनों आप सभी बीते कुछ समय से एंडिय और इंडिय अलाइस दोनों का प्रचार अभियान देख रहें कॉंग्रेस और इंडिय अलाइस का इश्यू मोदी है मोदी का परिवार है मोदी पर लगाये जा रहे जूठे आरोफ है लेकिन मोदी का फोकस किस पर है मोदी का फोकस 21st सेंचुरी के भारत का विकास है भारत के नागरिकों की सुविदा और सम्रुद्धी है भारत की ग्लोबल इमेज है आप ही मोदी का परिवार है मेरा भारत मेरा परिवार है साथियों आप भली भाती जानते हैं मैं साथार और गरिब परिवार चाया हूं इसलिए जानता हूं कि इस ओफ लिविंग क्या होती है डिगनीटी ओफ लाइब क्या होती है आज जब भारत में तेजी से अर्बनाइजेशन हो रहा है तब सहरों में रहने वाले गरीब यहां के मिडल कास उसकी क्वालिटी ओफ लाइफ में बहुत सुधार आना चाहिए वो बहुत जरूरी है इसके लिए NDA सरकार सोशल, फिजिकल और डिजिटल इन तीनों प्रकार के इंफ्रास्रेक्टर पर रिकॉर्ड इन्वेस्ट्मेंट कर रहा है साथियों पिछले तेन यर्स में NDA सरकार वारा शहरों में गरीबों को करीब बन करोर पक्के घर दिये गए इन में से 84,000 गर यहां बैंगलूरू में मिले हैं मिडल क्रास के लोगों का घर का सपना पूरा करने के लिए सरकार ने उने इंट्रेस सबसीडी दी है और यह आजादी के बाद पहली बार हुआ है ऐसा करके हमारी सरकार ने मिडल क्रास के 60,000 करोर रुपिस से ज़्यादा सेव कराए हैं गरीब और मिलल क्रास के घर इनकंप्लिट न रहे जो बिल्डर है वो आजादुरा छोड़कर के पैसे दबा करके चला न जाए मद्दमबर के परिवार का सपना तूट न जाए इसके लिए एंडिये सरकार ने रेरा कानून बनाया आज बैंगलूरू के वी थ्री थाउजन से ज़्यादा हाउसिंग प्रोजेक्ट रेरा के तहत कवर्ड है उसके कारण जो एग्रिमेंट हुआ है बैसा ही मकान बना कर देना पड़ता है जो मट्रियल लिखा है वो ही मट्रियल उप्योग करके देना पड़ता है आप अपने क्लायंट को गुमरा नहीं कर सकते उसको लूट नहीं सकते ऐसा रेरा कनोन आप सब नागरिकों की बलाई के लिए बनाया है 2014 से पहले आपकी टू लैक्स की एन्यूल इंकम पर ही इंकम टेक्स लग जाता था आज आपको सेवन लैक्स रूपीस तक की इंकम पर कोई टेक्स नहीं देना परता है 2014 से पहले अलग अलग तरह के इंडारेक्ट टैक्सिस आपके कपड़ों का बिल रेस्टराम है खाने का बिल हर तरह के खर्चे बढ़ा देते थे जी एस्टी लागू होने के बाद ये इंडारेक्ट टैक्सिस भी कम हुए हैं इससे भी आपके थाउसंस अप करोड रूपीस खर्च होने से बच्चे हैं जो एलीडी बल कभी 400 रूपीस का था आम उसकी कीमार 400 से 40 रूपीस तक ले आये हैं अब घर घर में एलीडी बल्ब होने से रोशनी जादा मिलती हैं बिजली बिल में मिडल क्रास के करीब 20,000 करोड रूपीस हर साल सेव हो रहे हैं अब तो एंडिय सरकार ने एक और नई योजना शुरू की है PM सूर्यगर मुप्त बिजली योजना इससे इलेक्ट्री सिटी का आपका बिल जीरो होगा इतना ही नहीं इलेक्ट्री सिटी से कमाई भी होगी इतना ही नहीं अब जमाना EV का आ रहा है इलेक्ट्रिक वेहिकल का रहा है उसके करण आप अपनी स्कूटी हो स्कूटर हो कार हो अगर वो इलेक्ट्रिक वेहिकल है तो उसका चार्जिंग भी घर में करवा सकते हो और आपको घर में चार्जिंग करने के बाद खुद का ट्रांस्पोर्टेशन भी करीब करीब फ्यूवल का खर्चा जीदो हो जाएगा साथ्यों गरीब और मेडल क्लास का बहुत बड़ा कर्श हेल्थ रिलेटेड होता है लेकिन आयुश्मान भारत योजना इसमें गेम चेंजर साबित हुई है आयुश्मान भारत योजना के चलते आज करोड़ों लोगों को फाइव लैस रुपीस तक का फ्री टीटमेंट मिलना सुनिस्टिद हुआ है इससे भी लोगों के बन लाट करोड़ों डुपीस शेव हुए है और अब बीजेपी ने अपना जो मैनिफेस्टो गोशिप किया है उसमें इस योजना को एक्षपांड कर दिया गया है देश के हर ऐसे सीनियर सिटीजन्स जिनकी एज सेवन्टी यर्ज से उपर है उन्हें भी अब फाइव लैस रुपीस तक का फ्री टीटमेंट मिलेगा और ये फैसला सिरफ सीनियर सिटीजन्स कोई नहीं बलकि हर युवा को भी रिलिफ देगा जो अपने माता पिता की हिल्फ के पती चिंतित रहते हैं एंड ये सरकार ने जो जन आउसदी केंद रखोले हैं उनमें 80% डिसकाउंट पर मेडिसिन्स बिलती है इससे भी मिडल क्लास के करीब 30,000 करों रुपी सेव हुए है साथियों बैंगलूरू तो डिजीटल इंडिया का इतना बड़ा हब है भारत की डिजीटल क्रांती में आपकी इतनी बड़ी भुमी का है आप कल्पना कर सकते हैं कि अगर भारत में मोबाइल डेटा का रेट 2014 वाला ही तरहता तो क्या होता उस समय बन जीबी डेटा 250 रुपीज के आसपास होता था आज बन जीबी डेटा 10 रुपीज के आसपास है अगर 2014 के पहले उस समय का हाल होता तो मोबाइल का जो बील आज 52700 का आता है वही 527,000 रुपीज का आता आप अंदाजा लगा सकते हैं कि आपकी पर मंद कितनी ज़्यादा सेवी सिर्म मोबाइल बिल में हो रही है साथियों सस्ते डेटा के साथ ही एंडिये सरकार का जोर डेटा गवननस पर भी है हमारी सरकार डेटा सिकुरिटी के लिए बहुती स्ट्रॉंग बिल लेकर आई है डेटा मोनिटाइजेशन की दिशा में भी भारत तेजी से काम कर रहा है इसे देश में एक स्ट्रॉंग सिस्टिम बढ़ रहा है भारत के लिए AI युग में जाना आसान हुआ है साथियों नाडप्रभु केंपे गोडा ने बैंगलुरु को एक शांदार शहर बनाने का सपना देखा था लेकिन कॉंग्रेस सरकार ने कूची समय में यहां की सिच्चुएशन बिगाड दिया कॉंग्रेस ने टेट सिटी को टेंकर सिटी में बदल कर उसे बॉटर माफिया के हवाले कर दिया एग्रिकल्चर हो या फिर शहरी इंफ्रासेक्टर हर जगह बजेट को कट किया जा रहा है कॉंग्रेस सरकार का ध्यान सरफ करप्शन पर है बैंगलुरु के लोगों की समस्याओं पर नहीं है करनाटका में सरफ सेंट्रल गवर्मेंट के पोजेक्ट तीजी से चल पा रहे है 2014 में नम्मा मेट्रो का नेटवर्ट सिरफ 17 किलोमेटर था आज 70 किलोमेटर से ज़ादा हो चुका है बहुत जल यलो लाइन भी पूरी हो जाएगी दसकों से लटके बैंगलुरु सबर्बन प्रोजेक्ट पर काम सुरू हो चुका है आप सभी को सेटलाइट टाउन ड्रिंग रोड का लाब भी मिलना शुरू हो चुका है भाई और बहनों आज बैंगलुरु के इंटरनेटलर एरपोर्ट की दुनिया भर में चर्चा होती है वो दिन दूर नहीं जब भारत के लोग मेड इन इन या पैसेंजर प्लेन में सफर करेंगे आज बंदे भारत जैसे आधुनिक ट्रेने ट्रेन ट्राइवेल को तेज और कमफर्टेबल बना रही है वो दिन दूर नहीं जब करनाटका को भी बुलेट ट्रेन के हाई स्पीड बिलेगी है साथियों बीजेपी सरकार ने देश में नए नए सेक्टरों के दरवाजे खोले इसे युवाओं के लिए बड़ी संख्या में एमप्लोईमेंट के अवसर बने है बेंगलूरू को यहां के प्रोफेशनल्स को इसका बहुत बड़ा लाब मिला है हमने स्पेस सेक्टर खोला तो प्राइवेट सेक्टर ने अपना रोकेट लॉंच किया 1.25 लेक्ट से ज़्यादा स्टार्ट अप्स में युवाओं का सामर्थ दिख रहा है मिशन ग्रीन हाइड्रोजन से इन्वेस्मेंट की संभावना एक कई गुना बढ़ गई है आसान ड्रोण पॉलिसी से मैपिंग, क्रिशी, रक्षा, मेडिसिन के छेत्र में ड्रोण का उप्योग बढ़ा है 5G के विस्तार से आर्टिफिशल इंट्रिजन्स और इंटरनेट ऑफ फिंग्स में आउसर बनने लगे है डिजिटल इंडिया अभियान ने लाग खोड डिजिटल एंटर्प्रिजन्स तयार किये PLI स्कीम से मैनिफेक्टिंग सेक्टर तेज रफ्तार से आगे बढ़ रहा है मोबाइल एस्पोर्ट में भारत नए रिकॉर्ड बना रहा है मेट्रो कोच ट्रेन के डिब पे डिफेंस इक्विप्मेंट भी एक्सपोर्ट हो रहे हैं आपने टीवी में देखा होगा खबार में पड़ा होगा कल ही भारत के ब्रंबोस मिसाइल का पहला कंसाइनमेंट फिलिपिन्स को भेजा गया है इसने ग्राउन लेवल पर बड़ी संख्या में एम्प्लोईमेंट ओपर्टूनिटी पैदा की है क्या कॉंग्रेस के समय में ये कलपना भी की जा सकती थी क्या आपको याद होगा यही कॉंग्रेस है जिसने H.A.L. को लेकर कितना बड़ा बवाल किया था कॉंग्रेस ने देशभर में मोदी को बदनाम करने की कोशिश की थी बही H.A.L. आज रिकॉर्ड तरणोवर record profit record order प्राप्त कर रही है करनाटका में एशिया की सबसे बड़ी helicopter factory बनी है अमेरिका के बाद बोईंग की दूसरी सबसे बड़ी facility करनाटका में बनी है ये तबी हो पा रहा है जब भारत में factory बड़ रही है उसमें काम करने वालों के संख्या बढ़ रही है भाई और बहरो बैंगलूरू युवा शक्ति युवा टेलेंट और टेक्नलोजी का पावर हाउस है लेकिन कॉंग्रेस और और इंडी गड़ बंडन टेक्नलोजी के विरोधी है आज पूरी दुनिया डिजिटल इंडिया की प्रशुशा कर रही है भारत के phintech की प्रशुशा कर रही है लेकिन आप भूलिएगा नहीं कॉंग्रेस ने आधार का विरोद किया था, अदालतों में गशिट कर ले गए थे, कॉंग्रेस ने जन दन एकाउंट का विरोद किया था, कॉंग्रेस ने डिजिटल पेमेंट्स का मजाक उड़ाया था, कॉंग्रेस ने राशन की योजना में डिजिटल अथेंटिफिकेशन का विरोद किया, कॉरोना के सबाए बैंगलोरू की एक आईट इंडस्री ने पूरी दुनिया को इतना सपोर्ड किया, लेकिन यहीं कॉंग्रेस है, जिसने कॉरोना के दोरान कोविन प्लेट्फरम का विर अराम किया, साथियों मोधि कहता है देश को ग्रीन एनर्जी हब बनाएंगे, फ़ारमा हब बनाएंगे, इल्टॉनिक्स हब बनाएंगे, Electrical Vehicle Hub बनाएंगे Semi Conductor Hub बनाएंगे Global Innovation Hub बनाएंगे ताकि भारत Global Economic Hub बने लेकिन Congress और इंडी गड़बन्न वाले कहते हैं मोदी को हटाएंगे मोदी की गारंटी है 5G के बाद 6G लाएंगे वो कहते हैं मोदी हटाएंगे मोदी की गारंटी है AI लाएंगे वो कहते हैं मोदी हटाएंगे मोदी की गारंटी है चंद्रयान के बाद गगनिया का गवरव दिलाएंगे तो वो कहते हैं मोदी हटाएंगे Congress anti-youth है क्योंकि Congress Congress anti-investment है Congress anti-entrepreneurship है Congress anti-private sector है Congress anti-taxpayer है Congress anti-bills creator है साथ्यों यहां Congress सरकार जिस प्रकार के विचारों को जिस मानसिक्ता को बढ़ावा दे रही है वो भी बहुत खतरनाख है यहां हमारी बेटियों पर हमले हो रहे हैं पहाई और बहनों रूख है यहां करनाटका में किसानों को दी जा रही 4,000 रूपीज की मदद Congress सरकार ने बंद कर दी है लेकिन मोदी की गारंटी है कि PM किसान सम्मानिटी के 6,000 रूपीज किसान साथ्यों को मिलते रहेंगे किसानों के अनाज को स्टोर करने के लिए दुनिया की सबसे बड़ी योजना भी शुरू किया यहां की रूरल बेल्ट में बड़ी मात्रा में रागी हुगाई जाती है हम रागी जैसे हमारे स्री अन्न को दुनिया के बड़े बाजारों तक पहुचाने में जुटे हैं इसका सीधालाब करना टका के हमारे छोटे किसानों को होगा साथियों ऐसे ही अनेक बड़े संकल्प है जो आपके सपने पूरे करने के लिए NDA सरकार ने संकल्प लिया है आपके सपने पूरे करने के लिए ही BJP और JDA साथ आये है और इसलिए मैं आपको गारंटी देता हूँ आपके सपने ये मेरा संकल्प है मेरा पल पल आपके नाम मेरा पल पल देश्टे नाम और मैं आपको बादा करता हूँ 24 by 7 24 by 7 for 2047 आर इसलिए 26 एपलूर को बैंगलूरू नौर्थ से सोभाजी बैंगलूरू रूरल से डॉक्तर सीयन मंजुनाथ बैंगलूरू सेंट्रल से PC मोहन और बैंगलूरू साउट से युवा साथी बैंटेज़स्टी सुरिया को भारी मतों से विज़ई बनाना है इस बार बैंगलूरू शहर में बोटिंग के सारे रिकोर्ट तूटने चाहिए साथियों वैसे आप सभी के लिए मैंने अपने भाषणों को कंड़ा भासा में ट्रांस्लेट करके सोशल बिडिया पर अप्लोड करना शुरू किया है इसमें AI की मदद ली जा रही है Twitter यानि X-App पर नमो इन कंड़ा नाम से एक एक एकाउंट भी है आप इससे जरूर जुड़े और जादा से जादा लोगों को भी इसके बारे में बताएं मेरा एक काम करना है करेंगे मेरा एक काम करेंगे पक्का पहले तो जादा से जादा मतदान कराओगे अपना पोलिंग भुच जीतोगे फिर एक मेरा परसनल काम करोगे परसनल है करेंगे गर गर जाना है और हर गर जाकर कहना है हमारे मोदी जी आए थे और आपको प्रणाम कहा है मेरा प्रणाम पहुचा देंगे मेरा प्रणाम पहुचा देंगे मेरे साथ बोलिये भारत माता के भारत माता के भारत माता के बहुत बहुत धन्यवाद झाल